अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं आपको welcome करता हूँ EDU101 Foundation of Education के लेक्चर नंबर 22 में। ये लेक्चर जो है हमारा साइकोलॉजिकल फाउंडेशन ऑफ एजुकेशन की सीरीज़ का पार्ट एट है। इस लेक्चर में टॉपिक हम कवर करने वाले हैं वो टॉपिक डबल वन सेवन से लेकर वन डबल टू तक हैं। और ये लेक्चर जो है इसकी वीडियो देखने के बाद, अपलोड करने के बाद जो है मिड टर्म का सिलेबस हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो इस लेक्चर में जो हाईलाइटेड नोट्स मैं यूज़ कर रहा हूँ ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल सकते हैं। आप किस तरीके से ये नोट्स मुझसे ले सकते हैं वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा। तो वो तीन प्रोसीजर हैं, कोई भी प्रोसीजर फॉलो करके आप फ्री ऑफ कॉस्ट मुझसे ये नोट्स हासिल कर सकते हैं। तो आज के लेक्चर में टॉपिक हम कवर करने वाले हैं वो टॉपिक डबल वन सेवन है फिनोमेनोलॉजी, उसके बाद है Husserl contribution to phenomenology and Schutz contribution है, शुट्स कंट्रीब्यूशन पार्ट टू है, शुट्स कंट्रीब्यूशन पार्ट थ्री है, उसके बाद कॉमन थ्रेड और फिनोमेनोलॉजी है। चलिए अपने हैंडआउट्स की जानिब मूव करते हैं। ये लेक्चर जो है वो बहुत ज़्यादा टफ लेक्चर इस तरीके से है कि बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल बातें हैं इसके अंदर और फ़िलासफ़ी की बातें हैं और बहुत ज़्यादा फ़िलोसफिकल अंडरस्टैंडिंग है इसके अंदर। जो स्लाइड्स बहुत छोटी छोटी हैं, पाँच से छः पॉइंट्स में ख़त्म हो रही है, लेकिन उनके अंदर जो स्टडी है वो बहुत डीप दी हुई है। तो मैं कोशिश करूँगा, अल्लाह पाक से दुआ है कि मैं आपको ये समझा पाऊँ अपनी बात। तो देखिए फिनोमेनोलॉजी क्या होता है कि आप सिंपल वर्ड्स में कह सकते हैं कि कोई इवेंट, हैपनिंग या थॉट जो आपकी होती है वो फिनोमेना कहलाता है। और phenomenology is a philosophy of experience, यानी कि फिनोमेनोलॉजी जो है वो एक फ़लसफ़ा है आपके अपने एक्सपीरियंस का। फिनोमेनोलॉजी के अंदर जो अल्टीमेट सोर्स है तमाम चीज़ों की वो बेस करती है इंसानों के लिविंग एक्सपीरियंस पे। ये एक इंसान जो ज़िंदगी गुजारता है और उस पूरी ज़िंदगी गुजारने के दौरान, एक मिसाल ले लें कि इंसान की ज़िंदगी पचास साल की है तो उसने किस तरीके के एक्सपीरियंसेस किए अपनी लाइफ के अंदर मुख्तलिफ़ काम करते हुए, तो उन एक्सपीरियंस का जो निचोड़ निकल के आता है उसको, या उस एक्सपीरियंस को अगर आप स्टडी करते हैं किसी इंसान की, जैसे आइंस्टाइन है, उसके मुख्तलिफ एक्सपीरियंस को आप स्टडी कर रहे हैं तो वो फिनोमेनोलॉजी कहलाएगा। तो phenomenology examines pattern of subjective experience and consciousness, यानी कि फिनोमेनोलॉजी जो है वो एग्जामिन करती है पैटर्न को सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस के और कॉन्शियसनेस के। अब सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस और कॉन्शियसनेस ये दो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं, तो मैंने यहाँ पे कोशिश की है इनको वन बाय वन एक्सप्लेन करूँ। When someone is listening to music, यानी कि अगर कोई एक इंसान म्यूज़िक सुन रहा होता है तो म्यूज़िक की नोट, पिच, स्पीड और वॉल्यूम, यानी कि म्यूज़िक की नोट्स होती हैं और उसकी पिच होती है, अप एंड डाउन होती है, और म्यूज़िक की स्पीड होती है। आप यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं तो आप क्या करते हैं, वीडियो की स्पीड बढ़ा देते हैं, तो उससे क्या होता है, सिर्फ वीडियो की स्पीड नहीं बढ़ती, उसके पीछे जो साउंड चल रहा होता है, जो म्यूज़िक चल रहा होता है, उन सारी चीज़ों की स्पीड बढ़ जाती है। तो that is called pitch, speed and note. आप स्पीड जब तक नहीं बढ़ाते हैं तो क्या होता है, एक नॉर्मल वे में चल रही होती है, तो उसकी स्पीड नॉर्मल कैसे सेट की जाती है, तो वो उसकी नोट पिच ऐसे सेट की जाती है कि एक इंसान को सुनने के लिए, आपके एयर को सुनने के लिए वो सूटेबल हो। अब उस time note, pitch, speed, volume and heart beat और एयर की वाइब्रेशन जो है, इन सबको आप मेजर कर सकते हैं साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट के थ्रू। लेकिन एक लिसनर का जो एस्थेटिक एक्सपीरियंस है उसको आप नहीं कर सकते, यानी कि उसके दिमाग में उस टाइम क्या चल रहा है, उसकी फीलिंग्स क्या आ रही हैं, उसकी थॉट्स क्या आ रही हैं, उसको आप नहीं एक्सपीरियंस कर सकते। तो ये जो एक्सपीरियंस है ये सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस कहलाता है। तो फिनोमेनोलॉजी के अंदर एक तो सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस को मेजर करते हैं और दूसरा क्या करते हैं, कॉन्शियसनेस को मेजर करते हैं कि भाई स्टेट ऑफ बीइंग अवेयर और रिस्पॉन्सिव टू वन सराउंडिंग, यानी कि एक इंसान जो है उसकी इस चीज़ को मेजर करते हैं कि वो कॉन्शियसनेस के अंदर वो क्या कर रहा है। अब बहुत से लोग देखते हैं, पता नहीं एग्जाम्पल सूटेबल होगी या नहीं होगी, कि वो मुख्तलिफ़ किस्म का नशा करते हैं और वो नशे के अंदर बहुत ज़्यादा काम कर रहे होते हैं। तो आप बोलते हैं कि भाई एक ये बंदा है, इसको जब तक ये नशा ना मिले तो ये ये काम नहीं कर सकता। तो वो कॉन्शियसनेस की हालत में वो चीज़ नहीं कर पाता। तो मुख्तलिफ़ एथलेटिक्स एथलीट्स जो होते हैं ओलंपिक्स वगैरह में जो रन करते हैं, तो आप देखते हैं उनका जो है वो ड्रग टेस्ट होता है। अगर वो ड्रग्स वगैरह लें तो वो बहुत तेज़ भागते हैं। लेकिन ये ड्रग टेस्ट क्यों होता है? क्योंकि वो मुख्तलिफ़ किस्म के स्टिमुलेट्स होते हैं, वो आपकी बॉडी की जो परफॉर्मेंस है उसको बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं, उससे आपकी बॉडी को नुकसान हो रहा होता है। लेकिन उसमें आप कॉन्शियसनेस की हालत में वो चीज़ नहीं कर सकते जो कि आप अनकॉन्शियसली कर रहे होते हैं। तो इसमें फिनोमेनोलॉजी के अंदर वो चीज़ को देखते हैं कि कॉन्शियसनेस की हालत में एक बंदे ने अपनी सराउंडिंग के साथ क्या किया, उस चीज़ के पैटर्न को एग्जामिन करते हैं। Focus upon a systematic reflection and on investigation of the structure of consciousness. Realistic concept can be examined scientifically. यानी कि जो रियलिस्टिक कॉन्सेप्ट होते हैं, जो कि रियल कॉन्सेप्ट होते हैं, उनको एग्जामाइन किया जाता है साइंटिफिकली। सिस्टमेटिक रिफ्लेक्शन क्या होता है? Systematic reflection is a learning procedure during which learner comprehensively analyze their behavior and evaluate the contribution of its component to performance outcome. यानी कि एक टीचर अगर अपने स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा है तो वो एनालाइज करता है कि उसका बिहेवियर उस टाइम कैसा है, और वो अपनी जो चीज़ें वो पढ़ा रहा है उस टॉपिक को वो उसके बाद स्टूडेंट्स को टेस्ट करता है, परफॉर्मेंस आउटकम्स को देखता है कि जो मैंने कंट्रीब्यूट किया है इनको पढ़ाने में उसका वो आउटकम जो कि मैं चाह रहा था वो आउटकम निकल के आया नहीं आया। अगर वो आउटकम निकल के नहीं आया तो इसका मतलब ये नहीं कि स्टूडेंट नहीं सर सही पढ़ पाए। टीचर अपने आप को देखता है कि हाँ मेरा बिहेवियर ठीक था या जो कॉन्सेप्ट में मैंने जो मटेरियल या करिकुलम जो टेक्स्ट मैंने इस्तेमाल किया है वो ठीक था या नहीं था। ऐसा तो नहीं था कि वो स्टूडेंट की कैपेबिलिटी से बहुत ज़्यादा था, इनकी अंडरस्टैंडिंग से बाहर था। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो सिस्टमेटिक रिफ्लेक्शन के अंदर आती हैं। Based on solely consciousness, consciousness हम बता सकते हैं what happen in our consciousness the fault is whom, यानी कि अब इस पर हम इसके बाद एक टीचर डिसाइड कर रहा होता है कि हाँ भाई फॉल्ट मेरा है या स्टूडेंट्स का फॉल्ट है कि स्टूडेंट ही इंटरेस्ट नहीं ले रहे। Individuals will influenced by other but not same experience, यानी कि इंडिविजुअल जो है, मैं जो हूँ वो किसी के एक्सपीरियंस से किसी से इंस्पायर जो हो सकता हूँ, लेकिन जैसा एक्सपीरियंस उनका गुजरा वैसा एक्सपीरियंस मेरा नहीं हो सकता। जैसे एक मिसाल है कि एक जो जैसे यूसेन बोल्ट हैं, वो एथलीट्स हैं, वो हंड्रेड मीटर की रेस के अंदर बहुत ज़्यादा वर्ल्ड रिकॉर्ड उन्होंने बनाया है। अब अगर मैं उनसे इंस्पायर हो जाऊँ और मैं कोशिश करूँ कि मैं वैसा बन जाऊँ, लेकिन हो सकता है मेरा सेम एक्सपीरियंस ना हो, उसके पीछे जो उन्होंने स्ट्रगल किए, जो प्रैक्टिसेस की हैं, वो प्रैक्टिसेस मैं नहीं कर रहा, जिस वजह से मेरे साथ मसला हो रहा हो, मैं वहाँ तक ना पहुँच पाऊँ। तो आप किसी से इन्फ्लुएंस हो सकते हैं, इंस्पायर हो सकते हैं, लेकिन बिल्कुल सेम उनके जैसा एक्सपीरियंस आपकी लाइफ में हो जाए ऐसा नहीं हो सकता। बाज़ औक़ात हो जाता है लेकिन बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है इसमें। Views and social world is multi multiform structure. Multiform structure क्या होते हैं? आपने देखा होगा आर्किटेक्चर जो स्ट्रक्चर्स हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं, जैसे कि ताजमहल है, वो आर्किटेक्ट का एक कमाल है, पिरामिड ऑफ इजिप्ट है वो आर्किटेक्ट का कमाल है। तो सोशल वर्ल्ड को आपने इस तरीके से देखना है कि वो मल्टीफॉर्म स्ट्रक्चर्स है, यानी कि एक जैसे कि टिपिकल आर्किटेक्चरल स्ट्रक्चर होता है, ताजमहल की बनावट है, मिस्र के पिरामिड की बनावट है, तो उसको समझने के लिए आपको बहुत डीप देखना चाहिए कि भाई इतने सालों पहले इजिप्ट में वो पिरामिड कैसे बना लिए गए, जब वो क्रेन्स नहीं थी, दूसरी चीज़ें नहीं थी, तो किस तरीके से वो पिरामिड बना लिए गए। तो आपने उस चीज़ को, सोशल वर्ल्ड को भी इसी तरीके से देखना है। इनर सब्जेक्टिविटी, जैसे यहाँ पे हमने सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस की बात की, तो हर किसी की सब्जेक्टिविटी अलग होती है। ग्रुप अंडरस्टैंडिंग एंड यूनिटी, इसमें क्या होता है कि हर तमाम स्टूडेंट्स की अपनी इनर सब्जेक्टिविटी होती है, उनकी अंडरस्टैंडिंग अलग होती है। अगर आप ग्रुप में स्टूडेंट्स क्लासरूम के अंदर ग्रुप ऑफ स्टूडेंट बैठे हैं, आप उनको पढ़ा रहे हैं, तो ऐसा नहीं कि सबकी अंडरस्टैंडिंग सेम होगी, सबकी यूनिटी सेम होगी। हो सकता है कुछ के दिमाग में कुछ और चल रहा हो, कुछ को वो कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए, कुछ को वो कॉन्सेप्ट समझ में ना आए, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो I think so कि फिनोमिनोलॉजी को मैंने बहुत कोशिश की है डीपली एक्सप्लेन करने की। बाकी आप क्या कर सकते हैं कि जो मुश्किल वर्ड्स आपको लग रहे हैं वो आप गूगल कर सकते हैं, या जो ओरिजिनल लेक्चर है उसको आप देख सकते हैं कि हो सकता है मुझसे अच्छी अंडरस्टैंडिंग आपको वहाँ से मिल जाए। Husserl's contribution to phenomenology, Husserl's जो है, जैसे हमने पीछे पियागेट की बात की है और उसके बाद वाइगोट्स्की की बात की, इसी तरीके से एक और फिलोसफर है, उनकी बात यहाँ पर हो रही है। Every certainty when be be questionable, यानी कि हर पॉसिबिलिटी जो है उसको क्वेश्चनेबल हो सकती है, हर चीज़ के ऊपर आप सवाल कर सकते हैं। एक ज़ी शऊर आदमी जो है, हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, अकल रखते हैं, हम इस चीज़ को सोच सकते हैं कि भाई कुछ हो रहा है तो उसके पीछे वजह क्या है। Believe scientific method and naturalistic thinking was overvalued and not important to understand behavior based on consciousness. यानी कि ये बोल रहे हैं कि साइंटिफिक मेथड और नेचुरलिस्टिक थिंकिंग जो है वो ओवर वैल्यूड हो जाती हैं और इम्पोर्टेंट है कि अंडरस्टैंडिंग बिहेवियर को आप समझें और कॉन्शियसनेस के अंदर जो आपका बिहेवियर है उसको समझना भी ज़रूरी है कि साइंटिफिक मेथड के ज़रिए आप बहुत सी चीज़ों को समझ सकते हैं, लेकिन अंडरस्टैंडिंग एक बंदे का बिहेवियर क्या है, कॉन्शियसनेस के अंदर वो गुस्सा करता है या दूसरे मामलात होते हैं, वो क्यों होते हैं, इन चीज़ों को आपने समझना है। In short can conduct a science of perceptions, यानी कि आपके ख़यालात क्या हैं, आपके मरफूज़े क्या हैं, आपकी थॉट्स क्या हैं, इस चीज़ को परसेप्शन कहते हैं। We can think of perception as a process where we take in sensory information from our environment and use that information in order to interact with our environment. Perception allow us to take sensory information and make it allow something meaningful.
जैसे कि आप अगर खाना खा रहे होते हैं तो आप खाने को देखते हैं, जैसे एक मशीन है उसको आप देख रहे होते हैं लेकिन उसको आप सूंघ नहीं सकते। लेकिन अगर आप खाना खा रहे होते हैं, देखिए खाना अगर ख़राब हो जाए तो उसमें से इस किस्म की स्मेल आ रही होगी कि आप उस खाने को नहीं खाएंगे। देखने में वो बहुत प्यारा लग रहा है, उसकी लुक बहुत प्यारी है, पैकिंग बहुत अच्छी है, आपने जब उसको खोला उसमें से इतनी बुरी स्मेल आ रही है तो आप उसको नहीं खाएंगे। इस आपकी परसेप्शन के अंदर आप अपने तमाम सेंसेस को यूज़ कर रहे होते हैं, उनको यूज़ करते हुए आप चीज़ों को एक मीनिंगफुल मीनिंग दे रहे होते हैं। Consciousness is where you feel true meaning behind action, यानी कि कॉन्शियसनेस का मतलब ये होता है कि जब आपको पता हो कि भाई अगर एक बंदा गुस्सा कर रहा है तो उसके पीछे वजह क्या है, आप उस वजह तक पहुंच सकते हो, एनालाइज कर सकते हो। Time consciousness, past event influence one's present consciousness and perception. अब आप देखते हैं पास्ट में जो इवेंट्स हुए हैं उसकी वजह से किसी एक बंदे की प्रेजेंट में कॉन्शियसनेस ख़राब हो सकती है। जैसे पास्ट में उसकी किसी से लड़ाई हुई है, आप घर से निकले हैं और आपकी रास्ते में किसी से लड़ाई हो गई, अब आप ऑफिस पहुँचेंगे, आप गुस्से में हैं, आपका बीपी बूस्ट हुआ हुआ है और उस पर कोई आपको अच्छी बात भी बोलेगा तो आपको बुरी लगेगी। तो ये टाइम कॉन्शियसनेस कहलाता है। पास्ट इवेंट्स जो है वो इन्फ्लुएंस करते हैं एक बंदे की प्रेजेंट कॉन्शियसनेस को। Perception was based on retention memory, यानी कि रिटेंशन और मेमोरी के अंदर होता है कि आप उस चीज़ को कितना याद रखते हैं। जैसे आपकी किसी से लड़ाई हुई है तो आप उस चीज़ को कितना लेके चलते हैं, आप अपनी मेमोरी में रखें, परेशान होते रहें, उसके बारे में सोचते रहें, उसको रिटेन करें तो आप परेशान होंगे। इससे क्या होता है कि आप क्या करते हैं, उस मेमोरी को आप रिटेन नहीं करते, बोल देते हैं चलो यार वो हो गया सो हो गया, और आप इस चीज़ को ख़त्म करते हैं। What one sees is based on the past memories and reflection, कि एक बंदा क्या देखता है वो पास्ट मेमोरीज और रिफ्लेक्शन, उसकी रिफ्लेक्शन के ऊपर बेस्ड करता है कि आपकी गाड़ी एक बंदे से टकराई, सामने वाले की गलती थी और उसने आप पे गुस्सा किया, तो अब आप बिल्कुल तरीके से निकले, आप उसको प्यार से समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि देखिए आपकी गलती थी, मेरी इसमें कोई गलती नहीं है, आप रॉन्ग साइड से आए और आपने गाड़ी टकरा दी, नुकसान मेरा भी हुआ है। आप बहुत पोलाइटली उसको समझाने की कोशिश कर रहे हैं तो वो गुस्सा कर रहा है, तो एक वक्त के बाद आप भी गुस्सा करने लग जाएंगे। उसके कुछ दिन बाद आपके साथ वही इवेंट हुआ और अब आपने आपके जहन में ये है कि यार ये बंदा आएगा और चीखेगा, क्योंकि पिछला एक्सपीरियंस आपका ऐसा हो सकता है। तो आप क्या करेंगे, हो सकता है कि आप निकल के चीखना शुरू कर दें, इससे पहले ये मुझ पर भारी हो, मैं इस पर भारी हो जाता हूँ। तो ये पास्ट एक्सपीरियंस मेमोरी जो है वो रिफ्लेक्शंस करते हैं आपके ऊपर। उसके बाद जो ये हसलर्स की कंट्रीब्यूशन थी, उसके बाद Schutz contribution to phenomenology. Schutz contribution के तीन पार्ट दिए हुए हैं यहाँ पे, तो इनको वन बाय वन हम देखते हैं। Must accept own existence and other existence, यानी कि इंसान को जो है आपको ये एक्सेप्ट करना चाहिए कि आप जिस तरीके से आप एग्जिस्ट करते हैं ऐसे दूसरे लोग भी एग्जिस्ट करते हैं सोसाइटी के अंदर, इस वर्ल्ड के अंदर। Must reflect observe other experience and relate find themself understand from own experience, यानी कि जैसे कि दूसरों का एक्सपीरियंस जो है, अगर आप एक बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप देखें दूसरों का उस बिज़नेस से एक्सपीरियंस क्या रहा है। आप जाके उनसे पूछ सकते हैं कि भाई आपने ये काम किया, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। तीन चार लोगों से पूछें, अगर तीन चार का ही बुरा एक्सपीरियंस है तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि भाई मेरा एक्सपीरियंस भी बुरा होगा। लेकिन अगर तीन लोगों का अच्छा एक्सपीरियंस है, एक का बुरा एक्सपीरियंस है, तो फिर उसको आपको खुद एक्सपीरियंस करना पड़ेगा ताकि आपको पता चले कि अच्छा है या बुरा है। आपने जो रिसर्च करनी थी वो आपने कर ली कि तीन लोगों का अच्छा एक्सपीरियंस है, थ्री बाय वन का रेशियो आ रहा है, जैसे इसमें पोटेंशियल है, ये बिज़नेस किया जा सकता है, ये काम किया जा सकता है। उसके बाद वो अच्छा है या बुरा है वो आप अपने ओन एक्सपीरियंस से जान सकते हैं कि अगर तीन के साथ अच्छा हुआ तो उन्होंने ऐसा क्या किया और अगर एक के साथ बुरा हुआ तो उसने ऐसा क्या किया।
Can observe own experience only in the past, can observe yours as they take place. यानी कि अब आप क्यों करें, आप रिसर्च क्यों करें, जाके पूछें क्यों? उससे ये होगा कि आप अगर दूसरे लोगों से बात करेंगे जो वो बिज़नेस कर चुके हैं तो वो उनके पास्ट के एक्सपीरियंसेस से आपको फ़ायदा हो जाएगा। आप जो एक्सपीरियंस करेंगे उसको आप पास्ट के अंदर एक्सपीरियंस करते जाएंगे और प्रेजेंट में आपको एक्सपीरियंस गेन होता जाएगा। एक आपने आज गलती की है, कल आप वो गलती नहीं करेंगे क्योंकि आपको पता है कि ये काम करने से पास्ट में ये ख़राब रिजल्ट आया था तो प्रेजेंट में भी ख़राब रिजल्ट ही आएगा। लेकिन अगर आप किसी दूसरे बंदे का एक्सपीरियंस लर्न करेंगे, उससे पूछेंगे कि भाई ये काम मैं ऐसे करने जा रहा हूँ, इससे क्या होगा, तो उन्होंने कभी पास्ट में वो चीज़ की होगी तो आपको प्रेजेंट में पता चल जाएगा कि हाँ यार ये काम करने से गलत हो सकता है। तो इस लाइन में इस चीज़ को डिफाइन किया जा रहा है। लीड्स टू इंडिविजुअल कॉन्शियसनेस और हैविंग ईच कॉन्शियसनेस इंटरवीन्ड, यानी कि ये इंडिविजुअल जो हैं वो एग्जिस्ट करते हैं और कॉन्शियसनेस इंटरवीन्ड होता है। इंटरवीन्ड से मुराद क्या है, आपके बहन भाई, फैमिली, दोस्त, ये सारी चीज़ें जो हैं ये इंटरवीन्ड के अंदर आती है कि इनके एक्सपीरियंस को आप, ऐसे लोग एग्जिस्ट करते हैं जिनसे आप एक्सपीरियंस गेट कर सकते हैं। आपकी फैमिली में आपके भाई बहन दूसरे लोग जो हैं उनसे आप बात कर सकते हैं। उसके बाद पार्ट टू है, we will see our action as a single act not natural view of two separate person. यानी कि हम अपने एक्ट को, एक्शन को जो है वो सिंगली देख सकते हैं, इंडिविजुअली देख सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि दो सेपरेट पर्सन के एक्शन को हम सेम उसमें देख सकते हैं कि मैंने ऐसा किया है तो दूसरा भी ऐसा ही करेगा। ये इस तरीके से नहीं होता है कि ग्रोइंग ओल्ड टुगेदर, यानी कि आप ये चीज़ देख लें कि ओल्ड भी आप एक साथ नहीं हो रहे होते। जैसे आप मुख्तलिफ़ किस्म के जो फिल्म वगैरह के एक्टर्स वगैरह होते हैं, आप देख रहे होते हैं कि आप उनको बचपन से देखते हुए आते हैं, आपके बालों में सफ़ेदी आ जाती है, आपकी गालों पे झुर्रियाँ बढ़ना शुरू हो जाती हैं, लेकिन वो यंग के यंग रहते हैं। उसका मसला क्या होता है कि वो अपने ऊपर कॉस्ट लगाते हैं, एक अच्छा अमाउंट खर्च करते हैं। दूसरा वो फिज़िकली फ़िट लेने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म की एक्सरसाइज करते हैं, सप्लीमेंट, मेडिसिन, ये सारी चीज़ें हो रही होती हैं। Each act influenced by other but not the same experience. ऊपर हम कर चुके हैं कि भाई आए, ऐसा नहीं है कि आप किसी से इन्फ्लुएंस हो और बिल्कुल सेम एक्सपीरियंस वैसा आपको। मूवी लेवल ऑफ इंजॉयमेंट, अगर आप अपने दोस्तों के साथ मूवी देखने के लिए जाते हैं तो बहुत से दोस्तों को मूवी बहुत आउटस्टैंडिंग लगती है, लेकिन बहुत से लोग उसमें बोर हो जाते हैं, उनको अच्छी नहीं लगती। तो हर किसी का एक्सपीरियंस अलग होता है। यहाँ बोल रहे हैं कि एक्सपीरियंस शेयर, एक्सपीरियंस तो सेम किया आप सबने बैठ के मूवी देखी फ्रेंड्स से, लेकिन कॉन्शियसनेस हर किसी की यूनिक थी, इस वजह से जो है वो किसी को पसंद आई, किसी को नहीं आई। ये एक्सपीरियंस जो है हमें लीड करता है कि हम जो है वो सोशल वर्ल्ड में रहते हैं या मुख्तलिफ़ किस्म के लोग हैं और उनकी मुख्तलिफ थॉट्स हैं। यूनाइटेड इंडिविजुअलिज्म क्या होता है भाई? All values are human centred, the individual is of supreme importance and all of the individual morally equal. यानी कि ये एक फिनोमिना है कि भाई तमाम जो वैल्यूज़ हैं वो ह्यूमन सेंटर्ड होनी चाहिए, इंडिविजुअल जो है सब एक इंसान जो है उसकी अपनी इंपॉर्टेंस है और तमाम इंसान जो है इंडिविजुअली जो है वो मॉरली इक्वल हैं कि हर किसी को इज़्ज़त मिलनी चाहिए, इज़्ज़त नफ्स जो है आप किसी की भी मजरूह नहीं कर सकते।
Can perceive same world and understand other with similar experience subjective meanings. Subjective means जो है हम पीछे बिल्कुल बात कर चुके हैं कि हर किसी का इस दुनिया को देखने का नज़रिया, उसकी अंडरस्टैंडिंग अपनी होती है, वो अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से देख रहा होता है, अपने सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस के हिसाब से देख रहा होता है। हो सकता है आपके एक्सपीरियंस उससे अलग हों और आप उस चीज़ को अलग तरीके से देख रहे हो, लेकिन एक बंदा उस चीज़ को अलग तरीके से देख रहा हो। हम सब लोग सोशल रिलेशनशिप में हैं, कोई हमारा दोस्त है, कोई हमारा बहन है, भाई है, माँ बाप हैं, वाइफ हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के हम सोशल रिलेशनशिप में हैं इस दुनिया में, mutually related of act of consciousness, और हमारे एक्ट जो हैं वो एक दूसरे से कॉन्शियस लेवल पे मिले हुए होते हैं। उसके बाद इनका लास्ट पार्ट क्या है, पार्ट थ्री जो है, social scientist should act as observer to detach self and biases, यानी कि जो सोशल साइंटिस्ट हैं उनको एज अ ऑब्जर्वर एक्ट करना चाहिए और अपनी सेल्फ और बायसेसनेस को हटाना चाहिए। जैसे अगर एक सोशल साइंटिस्ट है और वो कोई थ्योरी लिख रहा है, जैसे शॉर्ट्स जो है ये कंट्रीब्यूट कर रहे हैं फिनोमेनोलॉजी को, अगर इनकी अपनी सेल्फ थी कि ये बोलें कि भाई सोशली मुझे अच्छा नहीं लगता, सोशल रिलेशनशिप मुझे पसंद नहीं है, इनको अपना भाई पसंद नहीं है, बहन पसंद नहीं है, तो ये सोशल रिलेशनशिप को बुरा बोलना शुरू करते हैं। तो ऐसा नहीं है, सेल्फनेस और बायसनेस यानी कि जो अपना जो अपना फिनोमिना है उसको नहीं इंट्रीब्यूट करना इसके अंदर, स्टडी के अंदर, वो सोशल साइंटिस्ट का काम क्या है कि वो ऑब्जर्व करे और उस चीज़ को जो है लोगों के सामने डिफाइन कर दे अपनी रिसर्च को बायसनेस के बगैर, यानी कि अपने आप की अपनी ज़ाती सोच को लाए बगैर लोगों के सामने पेश कर दे। Stock of knowledge as a observer researcher must draw from own experience, यानी कि हम एज अ ऑब्जर्वर रिसर्चर अपना एक्सपीरियंस तो डालते ही हैं फिल इन द ब्लैंक्स के अंदर। Individual must also do while interacting, हमें भी कोशिश करना चाहिए कि हम शुट्स के बिहेवियर को पढ़ रहे हैं कि सोशल इंटरेक्शन होती है, दूसरे के एक्सपीरियंस से फ़ायदा होता है, लेकिन जब आप खुद किसी से बात कर रहे होते हैं तो आपको अपने भी एक्सपीरियंस देखने चाहिए कि हाँ भाई ये क्या बात कर रहा है, इससे क्या नज़रिया निकल के आ रहा है, ऐसा नुकसान हो भी सकता है या नहीं हो सकता, या इसको इस बिज़नेस में नुकसान हुआ है तो हो सकता है उसने एक शॉप खोल ली, सारी चीज़ें कर ली, लेकिन वो दुकान खोल ही नहीं रहा और बोल रहा है मुझे नुकसान हो रहा है। तो इसमें इसके ऊपर आप ये ड्रॉ नहीं कर सकते कि भाई शुट्स ने तो बोला था कि भाई दूसरों का एक्सपीरियंस देखें अब इसको नुकसान हुआ तो मैं बिजनेस ओपन ही नहीं करता हूँ। आप ये भी देखें, आप इंडिविजुअली भी उसको देखेंगे उसके इंटरेक्शन क्या है कि भाई आप शॉप खोलते भी थे या नहीं खोलते, वो बोले मैं तो खोलता ही नहीं था, तो फिर किस तरीके से बिजनेस होगा। World is constructed by social group life experience allow them to create proper behaviour action, यानी कि ये दुनिया जो है वो एक दूसरे से सोशली कनेक्टेड है, लोगों के मुख्तलिफ लाइफ एक्सपीरियंस हैं, मुख्तलिफ किस्म के बिहेवियर एक्शंस हैं और हम इस दुनिया में रहते हैं तो हमें इन चीज़ों से गाहे बगाहे हमारा इनका ताल्लुक़ होता रहता है। फिनोमिनोलॉजी बिल्कुल डिटेल में हम डिस्कस करते हुए आ रहे हैं। एग्जाम्पल ले लें कि भाई एक हैमर है, जो एक हथौड़ा है, वो किसी के लिए टूल है और वो किसी के लिए जो है वो कारपेंटर के लिए वो टूल है, रिटेलर के लिए जो मर्चेंडाइज है, एक प्रोडक्ट है वो सेल कर रहा है, किलर के लिए वो एज अ वेपन काम कर सकता है, लेक्चरर के लिए वो एक प्रॉप काम कर सकता है कि वो दिखा रहा है, जैसे एक जज के पास वो हथौड़ी पड़ी हुई होती है तो वो उसको मार के लोगों को चुप करवाने की कोशिश करता है, तो हर किसी लिए अलग अलग है। कम्युनिस्ट एक जमात है, उसके लिए जो है वो एक सिंबल है, उनका इंतखाबी निशान भी है। उसके बाद कॉमन थ्रेड ऑफ फिनोमिनोलॉजी है, in order to gain the knowledge of the world we must examine experience, यानी कि अगर अगर हम इस दुनिया की नॉलेज लेना चाहते हैं तो हमें खुद एक्सपीरियंस करना पड़ेगा या तो दूसरों के एक्सपीरियंस को एग्जामाइन करना पड़ेगा।
To achieve this in a fundamental way, we must avoid existing prediction to our understanding of experience, scientific, historical, aesthetic. यानी कि हम इसको फंडामेंटली अगर हम इसको देखना चाहते हैं, हकीकताना तौर पे हम अगर इसको ऑब्जर्व करना चाहते हैं, तो हम इन सारी चीज़ों को हटा दें, साइंटिफिक, हिस्टोरिकल, एस्थेटिक, इसको पढ़ ज़रूर लें, इनकी प्रिकॉशंस जहन में रख लें और फिर हम खुद से एक्सपीरियंस करें तो वो जो नॉलेज निकल के आएगी वो एक अलग ही नॉलेज होगी, हमें खुद पता होगा कि वाकई ये जो लिखा हुआ है वो ठीक है या नहीं है। I desire to enhance the richness and vitality of everyday life experience, यानी कि हर रोज़मर्रा ज़िंदगी में क्या कर रहे होते हैं उन एक्सपीरियंस को हासिल करने की एक चाहत होनी चाहिए आपके अंदर। A fear and aversion of the kind of thinking that result in doubting of the existence of the outside world. ऐसा नहीं कि आप फियर करें और आप ये सोचते रहें नहीं यार ये इससे मुझे गलत हो जाएगा, नुकसान हो जाएगा, तो रिस्क है, तो रिस्क तो लेना पड़ेगा जब आप इस आउटसाइड वर्ल्ड को देखना चाहते हैं, एक्सप्लोर करना चाहते हैं। Allow us to understand how social structure develop, social structure किस तरीके से बन रहा है, इंडिविजुअल के जो हैं वो ब्रेक डाउन कर सकते हैं इंडिविजुअल के एक्शंस को कि एक बंदा गुस्सा कर रहा है तो क्यों कर रहा है, खुश है तो क्यों है, दूसरी कंट्री में लोग खुश रहते हैं तो उसके पीछे क्या वजह है। तो ये सारी चीज़ें हमें दुनिया को एक्सप्लोर करने की इजाज़त देते हैं। अब इसमें पॉजिटिव अप्रोच, पॉजिटिविस्टिक अप्रोच का वर्ड यूज़ हुआ है। Positivism is a term used to describe an approach to study the society and relies specifically on empirical scientific evidence such as controlled experiments and statistics. तो यानी कि पॉजिटिवली पॉजिटिविस्ट अप्रोच क्या है कि हमें मुख्तलिफ़ किस्म की स्टडी करने को देते हैं कि एक बंदा अगर बहुत खुश है और पॉजिटिव रहता है तो उसके पीछे क्या स्टेटिस्टिक्स हैं, क्या वजह है कि वो खुश है, या एक कंट्री में बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है तो इसकी क्या वजह है कि वो लोग इतनी तरक्की कर रहे हैं, उनका रहन सहन, जैसे आप जैपनीज़ को देख सकते हैं कि वो बहुत ज़्यादा पंचुअल्स होते हैं, मुस्तकिल इम्प्रूवमेंट की बात करते रहते हैं, वक्त ज़ाया नहीं करते, इवन कि वहाँ पे ठंडा पानी नहीं पिया जाता है कि ठंडे पानी से बहुत हार्ट की बीमारियों से रिलेटेड हो जाता है ये। जब आप देखें वो गर्म पानी पीते हैं और हार्ट रेट जो है वो बहुत ज़्यादा कम है। अब इस पर एक डॉक्टर या रिसर्च बता सकती है कि क्या मसला है, ऐसा है या नहीं है, लेकिन ऐसा है कि वो एक वजह ये भी है जैपनीज़ में हार्ट रेट, हार्ट की बीमारियां कम होने की कि वो गर्म, नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद है प्रोवाइड अ मेथोलॉजिकल सोल्यूशन जो है, मेथोलॉजिकल सोल्यूशन, मेथोडोलॉजिकल सोल्यूशन क्या होता है? Modern solution methodology offer a set of macro and micro practices that helps a practitioner systematically examine the odds of a successful analytic project outcome. यानी कि अगर आप इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं तो आप जो है वो सिस्टमेटिक अप्रोच अपनाएं, मैक्रो और माइक्रो प्रैक्टिसेस अपनाएं और उसकी दौर पे जो है वो मॉडर्न मेथोडोलॉजी को अपनाते हुए आप ये सॉल्यूशंस वगैरह जो है वो ढूंढ सकते हैं। तो सॉरी गाइस, आज का लेक्चर थोड़ा सा लंबा हो गया, लेकिन ये बहुत ज़्यादा डिटेल में था। मैंने कोशिश की जितना आपको ईजिली समझा सकूँ।
तो ये था आज का लेक्चर। अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे बता सकते हैं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को दबा दें, क्योंकि अब मिड टर्म आ गए हैं। हम जैसे ही मिड टर्म से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस डालेंगे, जैसे कि mcqs की, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस की, past papers की, और हमारे अपने एक्सपीरियंस से जो पेपर्स हम ऑब्जर्व करते रहेंगे किस तरीके के पेपर आते हैं, तो उससे क्या होगा, जब आप चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाएंगे तो वो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा वीडियो का, और उसको देख के आप अपने पेपर की अच्छी प्रिपरेशन कर सकते हैं। ये highlighted notes complete mid term के हासिल करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा ईमेल आईडी मौजूद है, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मौजूद है, फेसबुक पेज का लिंक मौजूद है। जो आपको सूटेबल लगता है वहाँ से हमसे कॉन्टैक्ट करें, हम इंशाल्लाह फ्री ऑफ कॉस्ट आपको ये नोट्स प्रोवाइड कर देंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। मिड टर्म का सिलेबस हमारा कंप्लीट हो गया। अगर आपको इससे फ़ायदा हो तो दुआओं में याद रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जब।